हेलो फ्रेंड्स, welcome back. स्वागत है आप सभी का। तो इस चैनल पर हम आपको नेक्स्ट डे के लिए बताते हैं कि क्रूड ऑयल और USOIL में क्या TARGET रहेंगे और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि इंपैक्ट डाल रही हैं इन दोनों के ऊपर। लेकिन उससे पहले चलिए शुरुआत कर लेते हैं कि पिछले वीडियो में जो मैंने आपको बताया था उसके क्या TARGET रहे और क्या हमने कहे थे आपको। तो यहाँ पर पिछले जो यहाँ पर मंडे के लिए हमने आपको वीडियो बनाई थी उसमें मैंने आपको जो TARGET दिए थे यहाँ पर डाउन साइड के लिए, आप देख सकते हैं क्रूड ऑयल में हमारे सारे के सारे टारगेट्स यहाँ पर अचीव हुए हैं और सेम ऐसा ही USOIL में भी हुआ है। डाउन साइड के जितने भी टारगेट्स दिए थे वो सारे के सारे यहाँ पर अचीव हुए हैं। और अब हम बात कर लेते हैं कि 31 अक्टूबर 2023 को यानी कि ट्यूसडे को क्या रह सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर इतनी बड़ी गिरावट जो हमें देखने को मिल रही है उसका रीज़न जैसा कि मैं आपको पिछली वीडियो में भी बता चुका था, तो उसका जो सबसे बड़ा रीज़न है वो ये है कि इस समय जो मिडिल ईस्ट में जो युद्ध चल रहा है उसकी वजह से यहाँ पर अब इसराइल ने और भी ज़्यादा जो अटैक्स हैं वो और ज़्यादा बढ़ा दिए हैं। साथ में उन्होंने जो ज़मीनी स्तर पर जो युद्ध लड़ना है तो उन्होंने एंट्री कर ली है गाज़ा के अंदर और अब वो हमास के जितने भी आतंकी हैं उन सभी को जो है वो नीचे से मीन्स ज़मीनी स्तर पर अब उनको मारेंगे। तो उसकी आ, उसकी वजह से यहाँ पर इस चीज़ का और ख़तरा बढ़ गया है कि ये जो युद्ध है वो और ज़्यादा स्प्रेड होगा। अब ये जो युद्ध और ज़्यादा स्प्रेड होगा तो उसकी वजह से क्या होगा कि क्रूड ऑयल जो है उसमें काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर उछाल आने की संभावना बढ़ जाती है और जब उस उछाल आएगा तो उसकी वजह से पूरे वर्ल्ड वाइड इसका बुरा इम्पैक्ट पड़ेगा, क्योंकि वर्ल्ड वाइड जितने भी इकोनॉमीज़ हैं उनका स्लो डाउन का खतरा बढ़ जाएगा। क्योंकि जब क्रूड ऑयल बढ़ेगा तो महंगाई बढ़ेगी और महंगाई जब बढ़ेगी तो इंटरेस्ट रेट बढ़ाने पड़ेंगे गवर्नमेंट्स को, और इंटरेस्ट रेट बढ़ाएंगे अगर गवर्नमेंट्स तो उसकी वजह से जो इकोनॉमिक स्लो डाउन है वो आना संभव है। तो उसकी वजह से, उसी फियर की वजह से यहाँ पर जो है डिमांड में कमी आएगी और यहाँ पर डिमांड में कमी आने का जो ये खतरा हो रहा है उसकी वजह से इसमें गिरावट हमें देखने को मिल रही है। तो मेन रीज़न इसका आज गिरने का यही था और ये काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर गिरा है। लेकिन अब हम बात कर लेते हैं कि नेक्स्ट डे क्या रह सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आपने हमारी डाटा वाली जो वीडियो है वो नहीं देखी है तो आप वीडियो को ज़रूर देखिए। हम डाटा वाली वीडियो आपके लिए डेली लेकर के आते हैं जिसमें हम नेक्स्ट डे के लिए बताते हैं कि कौन सा डाटा आ रहा है, कौन सी ऐसी न्यूज़ हैं जो कि नेक्स्ट डे इंपैक्ट डाल सकती हैं। तो क्रूड ऑयल से रिलेटेड डाटा भी आ रहा है और चाइना का डाटा आ रहा है। मेनली चाइना का जो डाटा आ रहा है वो सुबह सात बजे आ रहा है और चाइना का डाटा जब भी आता है तो वो बहुत अच्छा इंपैक्ट डालता है क्रूड ऑयल के ऊपर। अच्छा इंपैक्ट यानी कि मीन्स एक पर्टिकुलर साइड को अच्छा मूव करवाता है। तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखिए, उसमें डिटेल में पूरा बताया हुआ है कि किस टाइम डाटा आ रहा है, कौन सा डाटा आ रहा है। आपको यहाँ पर आई बटन में वीडियो मिल जाएगी, आप वहाँ से उसे देख सकते हैं। तो यहाँ पर जो चाइना का डाटा आएगा, अगर वो वो पीएमआई का डाटा आ रहा है, अगर वो पॉजिटिव आता है तो वो क्रूड ऑयल के लिए अच्छा होगा। वो ये संकेत देगा कि डिमांड बढ़ेगी, क्योंकि चाइना जो है वो नंबर वन इंपोर्टर है वर्ल्ड का क्रूड ऑयल में, और अगर वहाँ का पीएमआई अगर इंक्रीज होता है तो उसकी वजह से क्रूड ऑयल की डिमांड जो है वो पॉजिटिव होगी और उसके, उसका पॉजिटिव इंपैक्ट हमें क्रूड ऑयल में देखने को मिल सकता है। तो चाइना का डाटा आना है, इसके अलावा जो शाम को भी और भी डाटा आने हैं और सारी बहुत सारे यहाँ पर जीडीपी का डाटा भी आना है, जैसे यूरोपियन कंट्रीज़ का जीडीपी का डाटा भी आना है, वो भी मैंने आपको डिटेल में वहाँ पर बताया हुआ है। तो यहाँ पर आप उसके ऊपर ज़रूर नज़र रखिए और उसकी वजह से यहाँ पर क्रूड ऑयल में हमें मूव देखने को मिल सकते हैं। तो अब यहाँ पर अगर हम टेक्निकली भी बात करें तो इतना ज़्यादा गिरावट जो आई है उसके बाद यहाँ पर मैंने कुछ लेवल्स यहाँ पर बनाए हुए हैं, लेकिन ये लेवल्स आप देख सकते हैं कि काफ़ी पास पास हैं। पास पास होने का कारण यही है कि ये जो लेवल्स हैं यहाँ पर ये सारे के सारे अभी इसे सपोर्ट दे रहे हैं, तो सपोर्ट काफ़ी ज़्यादा है यहाँ पर। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पिछला एक सपोर्ट लेवल ये भी है, एक सपोर्ट एस वन पर फिलहाल ये है ही, और एक इसके जस्ट नीचे थोड़ा सा नीचे पिछले डे का सपोर्ट है। उसके बाद यहाँ पर पिछले जो सपोर्ट्स हैं वो ये सारे के सारे हैं, तो काफ़ी सारा सपोर्ट यहाँ पर है। तो गिरावट आना इसमें अभी काफ़ी मुश्किल भी लग रहा है अगर हम टेक्निकली देखें तो। लेकिन अगर फंडामेंटली कोई नई न्यूज़ आ जाती है तो उसका अलग वो है, लेकिन टेक्निकली देखा जाए तो सपोर्ट काफ़ी ज़्यादा है और उसकी वजह से यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसमें ग्रीन कैंडल भी काफ़ी लंबी अभी बन रही है। अगर ये ग्रीन कैंडल इस कैंडल को पूरा एनगल्फ कर लेती है, एनगल्फ का मतलब है कि ये जो ग्रीन कैंडल है इस रेड कैंडल से काफ़ी बड़ी बनती है, तो ये पूरा का पूरा इसको एनगल्फ कर लेगी, एक तरीके से निगल जाएगी। तो अगर ये ऐसे निगल जाती है तो उसके बाद हमारा ऊपर की तरफ को मूव हमें देखने को मिल सकता है। तो उसके बेसिस पर यहाँ पर हम आपको नेक्स्ट डे के लिए टारगेट्स बता रहे हैं। तो यहाँ पर इस लेवल को आप ब्रेक होने दीजिए, ये वाला लेवल अगर 6900 को यहाँ पर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग अगर इसके ऊपर आती है तो फिर हमारा नेक्स्ट TARGET यहाँ पर रह सकता है 6932 का। इसके ऊपर भी अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट TARGET हमारा 6972 का रह सकता है। और आप उसके ऊपर भी नज़र रखिए जो चाइना का डाटा आना है, अगर वो पॉजिटिव आता है सुबह तो इस लेवल के ऊपर भी अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग हमें देखने को मिलती है तो नेक्स्ट TARGET हमारा 7021 का यहाँ पर रह सकता है। और इसके भी ऊपर हमारे जो नेक्स्ट TARGET यहाँ पर रह सकते हैं वो यहाँ पर ये लेवल हमारा नेक्स्ट रह सकता है, ये है 7052 का लेवल। तो चाइना का डाटा और बाकी जो डाटा आने हैं उनका हम टेलीग्राम चैनल पर आपको अपडेशन दे देते हैं। अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो यहाँ पर पॉजिटिव साइड को ये मूव आ सकते हैं, जबकि डाउन साइड के लिए यहाँ पर काफ़ी सारा यहाँ पर रेसिस्टेंस है, आई एम सॉरी सपोर्ट काफ़ी सारा है, और सपोर्ट की वजह से यहाँ पर बहुत छोटे छोटे लेवल्स बने हुए हैं दोस्तों। तो यहाँ पर उन लेवल्स को मैं बोल देता हूँ, लेकिन ट्रेड का मौका आपको इनमें मुश्किल ही मिलेगा। यहाँ पर लेवल्स हैं eight six eight three three का, और इसके नीचे जो नेक्स्ट लेवल है वो है सिक्स एट ज़ीरो नाइन का, इसके नीचे जो नेक्स्ट लेवल है वो सिक्स सेवन एट सिक्स का है, और इसके नीचे सिक्स सेवन फाइव सिक्स का। अगर छोटी कैंडल्स इसे इन्हें ब्रेक करती हैं अगर नीचे को, तो उसके बाद आपका टारगेट्स जो है वो नेक्स्ट यहाँ पर बन सकते हैं। वन आवर के टाइम फ्रेम पर ही मैं आपको ये लेवल्स बता रहा हूँ। वन आवर की कैंडल अगर इन लेवल्स को क्लोज करती है, मीन्स इसके नीचे, इनके नीचे क्लोजिंग देती है रेड कैंडल्स, तो फिर हमारे नेक्स्ट TARGET ये लेवल, उसके बाद नेक्स्ट TARGET ये लेवल, और उसके बाद नेक्स्ट TARGET ये लेवल, इस तरीके से हमारे रह सकते हैं। तो डाउन साइड के लिए जो है वो बहुत ही छोटे छोटे लेवल्स में आपको यहाँ पर दे रहा हूँ मजबूरी की वजह से, क्योंकि यहाँ पर ये रेसिस्ट यहाँ पर इतने सपोर्ट मिल रहे हैं ऐसे। तो लेकिन ऊपर की तरफ को हमारे जो हैं आपको मैंने टारगेट्स दिए हैं और एनगल्फ अगर ये करती है तो ऊपर की तरफ को मूव हमें देखने को मिल सकते हैं। और साथ ही चाइना का डाटा भी अगर सपोर्ट करता है क्रूड ऑयल को तो फिर हमारा काफ़ी अच्छा मूव ऊपर की ओर को हमें देखने को मिल सकता है। तो ये क्रूड ऑयल में है। अब क्रूड ऑयल में जब आप ट्रेडिंग करते हैं mcx में तो आपको हैवी मार्जिन यहाँ पर रखना पड़ता है दोस्तों, और छोटे जो ट्रेडर्स होते हैं उनके लिए काफ़ी मुश्किल हो जाता है ये हैवी मार्जिन रखना। तो आपके लिए सबसे बढ़िया सोल्यूशन है कि आप USOIL में ट्रेडिंग कर सकते हैं। USOIL में ट्रेडिंग करने के लिए आपके पास एक्सनेस का फॉरेक्स ट्रेडिंग अकाउंट होना चाहिए। तो फॉरेक्स ट्रेडिंग अकाउंट जल्दी से ओपन कर लीजिए अगर आपने अभी भी ओपन नहीं करा है। एक्सनेस का प्लेटफॉर्म सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म है, वर्ल्ड में हर कहीं यूज़ होता है। फॉरेक्स ट्रेडिंग के लिए सिर्फ एक्सनेस यूज़ होता है, बाकी जितने भी हैं वो सभी नए हैं और अभी उनमें कोई ना कोई दिक्कत हमें हमेशा देखने को मिलती है। लेकिन एक्सनेस जो है वो काफ़ी पुराना भी है और सबसे ज़्यादा एक्सपीरियंस भी है और वर्ल्ड वाइड यूज़ हो रहा है और विदाउट एनी प्रॉब्लम, और मैं काफ़ी सालों से इसका यूज़ कर रहा हूँ, इसलिए मेरा एक्सपीरियंस बहुत बढ़िया रहा है इसके साथ। तो विदड्रॉ की कोई समस्या आपको नहीं आएगी। आपका जो अकाउंट है, जिस नाम से आपका एक्सनेस का अकाउंट है, वही उसी नाम का अकाउंट आप जो है अपना दीजिए विड्रॉल के लिए भी, और आपको कोई भी समस्या नहीं आने वाली। कई बार ऐसा होता है कि विद इन टेन मिनट्स आपका अकाउंट में पैसा आ जाता है। तो इतनी फास्ट सर्विस है इनकी, बहुत ही बढ़िया प्लेटफॉर्म है। और आपकी हेल्प के लिए यहाँ पर वीडियोस बनाई है कि कैसे अकाउंट ओपन कर सकते हैं, मनी ऐड कर सकते हैं, विड्रॉ कर सकते हैं यहाँ पर। तो आप उन वीडियोस को आप ज़रूर देखिए और अकाउंट ओपन कर लीजिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको उसको सब, सबसे ऊपर आपको लिंक मिल जाएगा एक्सनेस का, उस पर क्लिक कर दीजिए और एक्सनेस का अकाउंट जल्दी से ओपन कर लीजिए। तो USOIL में अब हम यहाँ पे देख लेते हैं। USOIL में एक और फ़ायदा ये भी है कि गैप अप और गैप डाउन जो होता है वो यहाँ पर हमें देखने को नहीं मिलता और यहाँ पर हमारे जो ट्रेड है वो काफ़ी स्मूथ रहता है और हमें काफ़ी अच्छे मूव देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर अब हम बात कर लेते हैं कि यहाँ पर क्या TARGET रह सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने काफ़ी पहले एक यहाँ पर एक लेवल बनाया था, ये बॉक्स बनाया था और ये बॉक्स जो है वो बहुत ही तगड़ा एक सपोर्ट हमेशा देता है। और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि इसने कितना बढ़िया सपोर्ट दिया है। ये कैंडल बिल्कुल इसके पास आकर के बंद हुई, ये कैंडल भी नीचे गई लेकिन बंद यहीं पर ही हुई, ये कैंडल भी, और इस कैंडल के तुरंत बाद मीन्स इस लेवल के तुरंत बाद ही मीन्स इसे ब्रेक नहीं कर पाया ये, और अभी ये ऊपर की ओर को मूव कर रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर अगर ये ऊपर की ओर को इसी तरीके से मूव करता है तो यहाँ पर आप इस लेवल को ब्रेक होने दीजिए 82.98। अगर इसके ऊपर यहाँ पर अगर ये इस लेवल को ब्रेक कर देता है, यहाँ पर आप इस लेवल को एटी, एटी थ्री पॉइंट ज़ीरो फोर का ये लेवल है, इस लेवल को अगर ये ब्रेक कर देता है तो फिर उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट TARGET यहाँ पर रह सकता है वो रह सकता है 83.57 का। और इसके ऊपर भी अगर ये ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग यहाँ पर आती है तो फिर हमारा जो नेक्स्ट TARGET यहाँ पर रह सकता है वो लेवल यहाँ पर, ये लेवल ये रह सकता है यहाँ पर।
ये हमारा नेक्स्ट लेवल रह सकता है 83.91 का। और इसके ऊपर भी अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग हमें देखने को मिलती है तो फिर उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट TARGET यहाँ पर रहेगा वो रहेगा ये लेवल, यानी कि ये लेवल है 84.30 का ऊपर की तरफ को। तो दोस्तों ये हमारे जो लेवल्स हैं वो मैंने आपको USOIL में बताए हैं और डाउन साइड के लिए यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट हमें देखने को मिल रहा है। यहाँ तक आपको 82.09 तक तो कोई भी यहाँ पर नहीं बनता है। अगर इसके नीचे अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग हमें देखने को मिलती है तो नेक्स्ट TARGET हमारा यहाँ पर 81.77 रह सकता है। और इसके बाद भी रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो 81.48 नेक्स्ट TARGET, और इसके बाद भी नेक्स्ट कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट TARGET हमारा 81.20 यहाँ पर रह सकता है डाउन साइड के लिए। और वीडियो को आपने अभी भी लाइक नहीं किया है दोस्तों तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, क्योंकि जब आप वीडियो को लाइक करते हैं तो उससे हमारा जो मोटिवेशन है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज होता है। आपको सिर्फ एक थंब का बटन दबाना है, दैट्स इट। लेकिन हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए ज़रूर लाइक कीजिए वीडियो को और शेयर भी कर दीजिए वीडियो को, और साथ ही चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, और ये वीडियोस आपको सिर्फ एजुकेशन पर्पस के लिए बनाई जा रही हैं, हम सेबी रजिस्टर्ड फाइनेंशियल एडवाइजर्स नहीं हैं, तो ट्रेड लेने से पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह लीजिए। तो have a nice day, good bye and stay safe.